स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है if statement. क्योंकि हम चैप्टर नंबर 11 पढ़ रहे हैं डिसीजन कंस्ट्रक्ट के बारे में कि प्रोग्रामिंग में डिसीजन कंस्ट्रक्ट क्या होता है, तो उसमें जो if statement है वो सबसे इंपॉर्टेंट होती है। ये सबसे पहले तो simplest form of decision construct, यानी डिसीजन कंस्ट्रक्ट की ये सबसे सिंपल फॉर्म है। यानी जब आपको एक कंडीशन के तहत स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करवाना होता है तो इफ़ जो स्टेटमेंट है वो सबसे सिंपल है। अब इसका काम क्या होता है, it allows a statement और set of statements to be executed conditionally, यानी एक कोई भी कंडीशन के तौर पर अगर आपने स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करवाना है तो if statement हमें वो अलाउ करता है। आप if statement के ज़रिए कंडीशनली तौर पर स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करवा सकते हैं। अब इसका जनरल सिंटैक्स क्या है? इसका जनरल सिंटैक्स ये है, आपने सबसे पहले इफ़ का कीवर्ड इस्तेमाल करना। इफ़ एक कीवर्ड है जो कि डिसीजन या कंडीशन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। इफ़ का कीवर्ड इस्तेमाल करना है, उसके आगे ब्रैकेट्स के अंदर कंडीशन लगानी है, ओके। जो भी कंडीशन आपकी होगी, आप जो भी चाहते हैं स्टेटमेंट्स को देखते हुए आपने कंडीशन लगानी है। कंडीशन लगाने के बाद ब्रैकेट्स के अंदर आपने स्टेटमेंट्स लिखनी है। अब बात ये हो रही है <clears throat> कि हो सकता है कि कंडीशन के तहत एक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करवानी हो, तो उसके लिए ब्रैकेट्स लगाना लाजमी नहीं है, आप जस्ट स्टेटमेंट राइट कर दें और वो एग्जीक्यूट हो जाएगी। अगर आपने एक से ज़ायद स्टेटमेंट्स को, यानी one two three and up to so on N number तक स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करवाना है कंडीशन के तहत, तो आपको ब्रैकेट्स का इस्तेमाल करना होगा, ओके। तो अब हम आते हैं इसकी डायग्राम पर। इसकी डायग्राम कैसे देखें, कोई भी कंडीशन होती है उसके दो पहलू होते हैं, या तो वो ट्रू होती है या तो वो फॉल्स होती है। क्या होती है? या तो वो ट्रू होती है या तो वो फॉल्स होती है। अब if statement के अंदर इसकी एग्जीक्यूशन कैसे होती है, अगर तो कंडीशन ट्रू होती है तो उसकी अगेंस्ट जो प्रोग्राम बॉडी के अंदर स्टेटमेंट्स होती हैं वो एग्जीक्यूट होती हैं, अदरवाइज वो स्किप हो जाती हैं, यानी फॉल्स होने की सूरत में, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एक एग्जीक्यूशन स्टार्ट हुई है, उसने आकर कंडीशन चेक किया, यानी if statement पर आया, कंडीशन चेक की, अगर हुई कंडीशन ट्रू, कंडीशन ट्रू हुई है तो स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होंगे। स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होने के बाद प्रोग्राम एंड हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा। Let's suppose अगर कंडीशन चेक करते हुए कंडीशन हो गई फॉल्स, तो फिर प्रोग्राम पहले ही स्किप्ड हो जाएगा, ओके। इसकी एग्जांपल ये है कि बाज़ औक़ात हमारे पास आता है कि आपने एक स्टूडेंट के मार्क्स इंटर करवाने हैं। क्या इंटर करवाने हैं? स्टूडेंट्स के मार्क्स इंटर करवाने हैं, ओके। अब मार्क्स इंटर करवाने के बाद हमें ये देखना है कि आया वो स्टूडेंट पास है या नहीं है। उसके लिए आपने कंडीशन रखी कि मार्क्स जो हैं वो ग्रेटर होने चाहिए 33 से, ओके। तो ये हमारे पास एक कंडीशन एक्सप्रेशन बन गई कि अगर if marks greater than 32 then you are passed, okay. तो इस किस्म की कंडीशंस को एवेल्युएट करने के लिए हम if statement का इस्तेमाल करते हैं, ओके स्टूडेंट्स।